अमरेकूम वीवर्स कैसे हैं आप मैं अली हाश्मी आज आपको ओइस्टर मश्रूम्स का ओमलेट बनाना सिखाऊंगा इसके लिए आप कोई भी मश्रूम यूज़ कर सकते हैं बटन भी कर सकते हैं वॉक्स वाली भी कर सकते हैं लेकिन मुझे चुके फ्रेश मश्रूम का टेस पसंद है और मैंने घर में ग्रो की हुई है तो मैं ज्यादतर घर से ही तोड़ लेता हूं और क्योंके यह और्गैनिक होती है और खुद ग्रो की हुई है मेरे सामने है तो मुझे इसका टेस्ट भी पसंद है वो इस्टर मश्रूम का कंपैरिटिवली बटन मश्रूम मुझ कि इसमें आपको जो इसमें आपको फाइबर की भी बहुत मिकदार मिलती है और उसके लावा इसमें आपको पोटाशियम भी बहुत मिल जाता है तो लो कार्ब है बेसिकली ये मश्रूम और उसके लावा इसके बहुत ज्यादा फायदे हैं चलें इसको तोड़ते हैं ताके ब उसी जगह से दोबारा उस में दोबारा उस शौपर में उसी जगह से ग्रोव हो जाएगी जहें इसके लिए हमें चाहिए एक टेबल स्पून और्गैनिक बटर साल्टिड नो साल्टिड कोई सा भी आप यूज कर सकते हैं अगर साल्टिड यूज करेंगे तो फिर बाकि उसमें सॉल्ट कम डालिएगा बहुत एजी रेसिपी है यह इस पे जादा टाइम नहीं लगता इसके बाद आप ने इसमें मश्रूम एड़ कर देने और इसको दो मिनट तक आप ने फ्राई करना है इसमें ताकि मश्रूम के अंदर जो पानी होता है वो ट्राई हो जाए और भलकी इसमें बहुत एजी रेसिपी है यह आप सिर्फ दो मिनट में बना सकते है और बहुत हल्थी रेसिपी है यह अगराने के बाद आप फील करेंगे कि यह थोड़ी सी इस शकल में आ जाएगी ठीके इसका पानी ड्राय हो जाएगा और यह पक जाएगी इसके बाद इसमें आपने दो अंडे काली में इस नमक डालें वह आपे मुनसर है अगर आपको लालमेस का टेस्ट बसाद से तो लालमेस डाल दें उनको इसके अंदर अब ये आलमोस्ट दो मिनट इसे और लगेंगे और ये रेडी हो जाएगी अब आरा गर्मा गरम आमलेट इस वक्त रेडी हो चुका है ये देखें ये मिश्रूम आमलेट है मैं और गैनिक एक यूज़ करता हूँ आप भी कोशिश के और गैनिक ही यूज़ करें मैंसे अलसी के पराठे के साथ फ्लैक सीट पराठे के साथ खाऊँगा आप देख लीजिए जिस चीज़ के साथ आपको पसंद है आप चम्मच से भी खा सकते हैं वीडियो देखने का शुक्रिया चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें और वीडियो को शेयर कर दें थैंक यू वेरी मच्च अलाफ आप